Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल द हिंदू में प्रकाशित लेख demolition squad on the Supreme Court and bulldozer justice के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के राज व्यवस्था खंड से जुड़ा है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। जब भी कोई आपराधिक घटना घटती है तो ज़्यादातर लोगों को लगता है कि अपराधी को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। कई बार लोगों को यह भी लगता है कि कानून में उनके लिए सही सज़ा का प्रावधान नहीं है और यदि उनका बस चले तो वे अपराधी को उचित दंड देते। यही कारण है कि कभी-कभी भीड़ कानून को अपने हाथ में ले लेती है और mob lynching जैसी घटनाएं होती हैं। ऐसे ही एक्शंस कुछ राज्य सरकारों द्वारा भी लिए गए हैं। कुछ राज्य सरकारों ने अपराधियों को अप्रत्यक्ष रूप से सजा देने की कोशिश की है। गौरतलब है कि कई राज्य सरकारों ने अतिक्रमण के नाम पर अपराधियों के घर पर तोड़फोड़ की है। लेकिन हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने कथित अपराधियों के घरों को ध्वस्त करने की वैधता पर सवाल उठाते हुए प्रतिशोध के रूप में बुलडोजर के इस्तेमाल के बारे में एक वैध और व्यापक चिंता व्यक्त की है। न्यायमूर्ति के वी विश्वनाथन के साथ एक खंडपीठ का नेतृत्व कर रहे न्यायमूर्ति बी आर गवई ने कहा है कि कानून वास्तव में किसी के घर को सिर्फ इसलिए ध्वस्त करने की अनुमति नहीं देता है क्योंकि वे किसी मामले में आरोपी हैं और यह किसी दोषी के मामले में भी नहीं हो सकता है। आज के ऑडियो आर्टिकल में सरकार द्वारा कानून अपने हाथ में लेने और अपराधियों को अपने अनुसार सजा देने के विभिन्न पहलुओं के संबंध में विस्तार से चर्चा की गई है। ऐसे में सवाल उठता है कि सरकारों के अपने हाथ में कानून लेने के पीछे कौन से कारण जिम्मेदार हैं। दरअसल भारत की न्याय व्यवस्था का दायरा काफ़ी व्यापक है और इसकी प्रक्रिया थोड़ी पेचीदी है। इस वजह से कभी-कभी लोगों का न्यायिक प्रक्रिया से विश्वास उठने लगता है। साथ ही भारतीय न्याय व्यवस्था की एक विशेषता ये भी है कि इसमें पूरी कोशिश ये की जाती है कि निर्दोष व्यक्ति को दंड न मिले और अपराधी के वकील इसी बात का फायदा उठाते हैं। इस वजह से अपराध साबित होने में काफ़ी समय लग जाता है और कभी-कभी तो अपराध साबित ही नहीं हो पाता। इस वजह से अपराधी दंड से बच जाते हैं और केस की फाइल बंद हो जाती है। जब अपराधी एक अपराध के दंड से बच जाते हैं तो उन्हें लगता है कि आगे भी जब कोई अपराध वो करेंगे तो उनका वकील उन्हें बचा लेगा। इसके अतिरिक्त बहुत बार ऐसा भी होता है कि अपराधी को पर्दे के पीछे से किसी शक्ति संपन्न बड़े व्यक्ति का भी साथ मिलता रहता है, जिसकी वजह से अपराधी बेखौफ होकर घूमते रहते हैं। साथ ही एक तरह से यह अपराधियों को और भी अधिक अपराध करने के लिए बढ़ावा देता है। ऐसे में जब इन अपराधियों का आतंक बढ़ने लगता है तो राज्य सरकार शांति व सुरक्षा स्थापित करने और इन अपराधियों पर लगाम कसने के लिए कुछ सख्त कदम उठाती है।
हालांकि ये कदम सरकारी नियमों और कानूनों के अधीन ही होते हैं, लेकिन इनके उपयोग करने की वजह अपराधियों को सबक सिखाना या सजा देना होता है। सरकार अपराधियों को सजा देने के लिए उनके अतिक्रमण और अनधिकृत निर्माण को बुलडोजर द्वारा गिराने, अवैध संपत्तियों को जब्त करने जैसे कदम उठाती है। ये सच है कि राज्य में शांति व सुरक्षा स्थापित करने की जिम्मेदारी राज्य सरकार की है, लेकिन कानून से ऊपर सरकार नहीं है। राज्य सरकारों को अपने दायरे में रहकर अपनी जिम्मेदारियों का पालन करना चाहिए। लेकिन सवाल है, सरकार के इस कदम का दूरगामी प्रभाव क्या होता है? सरकार जब अपराधियों को तथाकथित सजा देने के लिए अपराधी के खिलाफ कोई सख्त कार्रवाई करती है तो इससे जनता में उसकी एक सकारात्मक छवि बनने लगती है। लोगों को लगता है सरकार सख्त है और अपराध को कड़ाई से नियंत्रित कर रही है। सरकार की यह छवि राजनीतिक रूप से संबंधित पार्टी और नेता को लाभ पहुंचा सकती है। लेकिन यदि नैतिक रूप से देखा जाए तो यह तरीके सही नहीं होते हैं। किसी भी अपराधी की संपत्ति या उसके घर को नुकसान पहुंचाना उसे सजा देना नहीं होता है और न ही इससे उसके अपराध को कम किया जा सकता है। इससे न्याय प्रणाली पर लोगों का विश्वास कम होता है और जब किसी अपराधी के घर को गिराया जाता है तो उस घर में अपराधी के अलावा उसके घर के सदस्य भी होते हैं जो निर्दोष होते हैं। ऐसे में इस तरह की कार्रवाई अपराधी के घर के सदस्यों के नागरिकों के अधिकारों का हनन करती है। साथ ही यह भी संभावना होती है कि सरकार में शामिल व्यक्ति संबंधित अपराधी से कोई निजी दुश्मनी निकाल रहे हों। सजा देने की आड़ के पीछे मकसद क्या है, किसी को नहीं पता होता। इसके अलावा किसी किसी क्षेत्र में किसी स्पेसिफिक जाति, धर्म या समुदाय का बोलबाला अधिक हो सकता है, जिसका फायदा उठाकर संबंधित वर्ग के लोग मनमाने ढंग से अपराध करने लगते हैं। ऐसे में जब सरकार उनके खिलाफ कोई सख्त कार्रवाई करती है तो संबंधित वर्ग के लोग सरकार के खिलाफ होने लगते हैं और सरकार पर भेदभाव का आरोप लगाने लगते हैं। इससे सरकार की राजनीतिक छवि खराब हो सकती है। तो देखते हैं ऐसी परिस्थितियों में आगे की राह क्या हो। दरअसल भारत में संविधान को सर्वोच्च स्थान दिया गया है। संविधान ने देश में सभी की न्याय तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए एक विस्तृत न्याय प्रणाली का विकास किया है। हर अपराध के लिए दंड के प्रावधान अलग अलग निर्धारित किए गए हैं। इसलिए हर भारतीय नागरिक का ये कर्तव्य है कि वो देश के लिए निर्धारित न्याय प्रणाली में विश्वास करे और कानून को अपने हाथ में न ले, और यही बात सरकारों पर भी लागू होती है। सरकार यदि अपने अधिकार क्षेत्र का गलत इस्तेमाल करेंगी तो अन्य नागरिकों का भी उचित न्यायिक प्रक्रिया से विश्वास उठेगा। इसके अलावा न्याय प्रणाली को भी और सशक्त बनाने का प्रयास किया जाना चाहिए। अक्सर न्यायालयों में न्यायाधीशों की कमी बनी रहती है, जिसकी वजह से न्यायाधीशों पर अत्यधिक दबाव होता है। न्याय मिलने में देरी की वजह का एक बड़ा कारण ये भी है, इसलिए न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करनी चाहिए। साथ ही सरकारी तंत्र में व्याप्त भ्रष्टाचार भी न्यायिक प्रक्रिया में देरी और न्याय न मिलने की वजह होता है। इसलिए सरकारी कामकाज में पारदर्शिता लाने का भी प्रयास किया जाना चाहिए। संविधान की गरिमा इसी में है कि प्रत्येक व्यक्ति कानून का पालन करे। कानून का उल्लंघन किसी भी वजह से किया जाए उसे सही नहीं ठहराया जा सकता। तो व्यूवर्स, आज के लिए इतना ही। चर्चा को विराम देते हुए नोट करते हैं आज का सवाल। अपराधियों पर लगाम कसने हेतु तो कुछ राज्य सरकारें बुलडोजर नीति का पालन कर रही हैं। राज्य सरकारों द्वारा ऐसा कदम उठाना सही है या गलत? उचित तर्क के साथ स्पष्ट करें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।